हेलो दोस्तों, अभी हाल ही में maritime india summit हुआ है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए। तो आइए जानते हैं इस समिट के बारे में। ये समिट हम क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि गवर्नमेंट एग्जाम्स में या फिर UPSC एग्ज़ाम्स में इसके क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। और रिसेंटली गवर्नमेंट का बहुत फोकस रहा है ब्लू इकोनॉमी पे, ब्लू रिवॉल्यूशन पे, तो ये ऑटोमेटिकली इंपॉर्टेंट हो जाता है किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, स्पेशली UPSC के एग्ज़ाम के लिए। तो आइए पढ़ते हैं maritime india summit. मैं हूं Mansi Goyal, welcome to study glows. अभी हाल ही में हमारे प्रधानमंत्री ने maritime india summit को इनॉग्रेट किया है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए। ये maritime India summit ministry of port shipping and waterways द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था और FICCI F I C I I F I C C I इसका जो है इंडस्ट्री पार्टनर था। थोड़ा सा फिक्की के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि क्या होता है कि UPSC इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत पूछ लेता है। जैसे कि 2017 में उसने क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में पूछ लिया था, क्योंकि वो न्यूज़ में था, क्योंकि उस टाइम पे स्किल डेवलपमेंट पे फोकस था, तो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया का काफ़ी बड़ा रोल था स्किल डेवलपमेंट पे, इसलिए क्वेश्चन आ गया था क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया पे। ऐसे ही इस टाइम फिक्की न्यूज़ में, तो इसके बारे में भी पूछ सकते हैं। कई बार क्या होता है कि वो क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि क्या ये इंडिपेंडेंस के बाद बना था ये ऑर्गेनाइजेशन या पहले बनी थी। तो आइए जानते हैं, ये इंडिपेंडेंस से पहले बनी थी 1927 में, और ये ओल्डेस्ट बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया में। अब ये करती क्या है? ये एक तो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। जी हाँ, ये गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ये आपको ध्यान में रखना है, नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। ये जो है बिजनेस और इंडस्ट्रीज़ की गतिविधियों को आवाज़ देती है, उनके हक के लिए लड़ती है। जैसे कि डिबेट वगैरह में ये इंक्लूड होती है, या फिर नीति आयोग को भी ये रिकमेंडेशंस देती है बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाने के लिए। तो फिक्की का तो सहयोग रहता ही है, रहेगा ही इस चीज़ में, क्योंकि यहाँ पे जो है अगर शिपिंग हम ये मैरीटाइम इकोनॉमी या ब्लू इकोनॉमी पे फोकस करेंगे तो बिजनेस भी बढ़ेगा, क्योंकि ज़्यादातर बिजनेस तो पोर्ट से ही एक्सपोर्ट होता है, एक्सपोर्ट इम्पोर्ट होता है, तो इसलिए फिक्की का आना तो लाजमी ही है। अब पार्टनर कंट्री कौन है? पार्टनर कंट्री इस maritime india summit में डेनमार्क है। अच्छा, इस समिट के ऑब्जेक्टिव क्या थे? अरे भाई, अभी बताया कि गवर्नमेंट जो है काफ़ी फोकस कर रही है ब्लू इकोनॉमी पे, तो इस समिट के ऑब्जेक्टिव भी उसी से रिलेटेड होंगे। तो फिर अब क्या है कि मैरीटाइम सेक्टर जो है वो काफ़ी कंट्रीब्यूट करेगा ब्लू इकोनॉमी को गेन करने के लिए। तो इसमें क्या है कि एक रोड मैप तैयार किया है कि नेक्स्ट डिकेड में, अगले दस सालों में इंडियाज़ मैरीटाइम सेक्टर कैसे बढ़ना चाहिए, कैसे उसमें इन्वेस्टमेंट होगा या फिर अपॉर्चुनिटीज़ जो जो आएंगी उनको हम कैसे एक्सप्लॉइट करेंगे।
ठीक है, अब क्या है कि इंडिया की क्योंकि seven five one six kilometre की कोस्ट लाइन है, तो उसको जो ये कोस्ट लाइन है इस, इससे रिलेटेड जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उसको गेन करने के लिए और इंडिया को एक ग्लोबल मैरीटाइम इन इंडिया की पोजीशन सेंट्रल पोजीशन हो ग्लोबल मैरीटाइम सेक्टर में, इसके लिए ये इसका ऑब्जेक्टिव था। maritime india summit ऑर्गेनाइज किया गया था। अब इसका सिग्निफिकेंस देख लेते हैं। अरे भाई सिग्निफिकेंस ये होगा कि जब समिट ऑर्गेनाइज होगा तो बहुत सारी बातचीत होगी, डिबेट होगी, लोगों को पता चलेगा कि हाँ समिट हो रहा है। समिट क्यों हो रहा है? क्योंकि गवर्नमेंट सीरियस है कि बिजनेस इन्वेस्टमेंट आए इन पोर्ट्स में, इन मैरीटाइम सेक्टर में। तो क्या होगा कि ये बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ और इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ाएगा इस, इस समिट के थ्रू। अब इस समिट में गतिविधियाँ क्या हुई? देखो दो गतिविधियाँ हुई। एक तो ई बुक लॉन्च हुई जिसमें मैरीटाइम विजन पॉलिसी है, मतलब 2030, मतलब अगले 10 साल में कैसे कैसे हमें काम करना है मैरीटाइम सेक्टर को बूस्ट करने के लिए। और सागर मंथन किया गया है, mercantile marine domain awareness centre, इसमें क्या है, ये इंफॉर्मेशन सिस्टम है जो कि मैरीटाइम सेफ्टी, जब इंफॉर्मेशन डेटा वगैरह लेंगे तभी तो मैरीटाइम सेफ्टी, सर्च और रेस्क्यू कैपेबिलिटी, सिक्योरिटी वगैरह बढ़ाएंगे। अब मान लो इन्वेस्टमेंट तो आ गया, सिक्योरिटी दी नहीं, या फिर इन्वेस्टमेंट तो आ रहा है, एनवायरनमेंट ख़राब हो रहा है, तो क्या फ़ायदा। तो इस पे जो है इंफॉर्मेशन सिस्टम बनाया है जिसको हम बोलेंगे सागर मंथन, जिसका नाम दिया गया है। अब इस, इस maritime summit के फोकस एरियाज क्या हैं? अरे सागर माला तो सबसे बड़ा फोकस एरिया है। सागर माला जो 2015 में लॉन्च किया गया था, ये मिशन क्यों, क्यों लॉन्च किया गया था? अरे वही बताया ना, ब्लू इकोनॉमी की वजह से। ब्लू इकोनॉमी की वजह से, ब्लू इकोनॉमी कैसे गेन करेंगे? जब पोर्ट लेड डेवलपमेंट होगा। पोर्ट लेड डेवलपमेंट मतलब क्या हो गया कि हम पोर्ट्स को सुधारेंगे, पोर्ट्स जहाँ से इम्पोर्ट, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होता है, एक्सचेंज होता है, बिजनेस एक्सचेंज, वो सुधारेंगे तो वहाँ पे इंडस्ट्रीज आएंगी, उस एरिया में इंडस्ट्रीज आएंगी तो इनकम बढ़ेगी, इनकम बढ़ेगी तो आ, वहाँ पे और अपॉर्चुनिटीज़ बनेंगी। तो इसलिए सागरमाला मिशन को लॉन्च किया गया था। तो इसका focus area, maritime Indian summit का फोकस एरिया क्या होगा? सागरमाला। अब इसमें एक और बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी हुई है कि इंडिया जो है 82 बिलियन डॉलर्स, जी हाँ बहुत बड़ा अमाउंट है, 82 बिलियन डॉलर्स इन्वेस्ट करेगा 2035 तक, ठीक है। और पोर्ट लेड डेवलपमेंट जैसा कि मैंने अभी बताया था, इसका फोकस तो है ही है। और क्या होगा, अ, सिर्फ डेवलपमेंट नहीं है, एनवायरनमेंट पे भी ध्यान देना है हमें। रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज हम बनाएंगे, कैसे बनाएंगे? ओशन थर्मल एनर्जी हो गई, टाइडल वेव एनर्जी हो गई, ये सब जैसे दुर्गा दुआनी की की क्रीक पे जो है वो, वो बन रहा है tidal energy thermal tidal energy power plant. तो इस टाइप से जो है हम इतने सारे रिन्यूएबल सोर्सेज को वो करेंगे, एक्सप्लोर करेंगे, ठीक है। वाटरवेज, अब 23 वाटरवेज बनाने का एम है, इस टाइम 6 वाटरवेज हैं जिसको हम इंक्रीज करके 23 वाटरवेज बनाएंगे। अब वाटरवेज क्यों?
अरे जो भी ट्रांसपोर्ट होगा, क्या है कि इस गवर्नमेंट का फोकस है जो भी कि ट्रांसपोर्ट बस से, ये रोड से या ट्रेन से तो हो ही हो, पर वाटरवेज से भी हो, क्योंकि ज़्यादा हम ज़्यादा अमाउंट में, ज़्यादा क्वांटिटी में ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं विद लो पॉल्यूशन लेवल। तो इसमें जो है वाटरवेज पे काफ़ी फोकस दिया गया है। अब टूरिज्म भी बूस्ट करेगा लाइट हाउसेस के अराउंड, ठीक है ना। टूरिज्म होगा तभी तो लोग, जब टूरिज्म होगा तो वहाँ की इकोनॉमी सुधरेगी नहीं सुधरेगी भाई, टूरिस्ट आएंगे, वहाँ पे खर्च करेंगे, रहेंगे, लोगों को रोज़गार मिलेगा। तो टूरिज्म तो हर सेक्टर में होगा ही होगा, वो तो फोकस एरिया होता ही है। और टूरिज्म से और एक कदम आगे बढ़े तो एक हो गया सस्टेनेबल टूरिज्म, इको टूरिज्म, जिसमें थोड़ा सा एनवायरनमेंट का भी ख्याल रखा जाता है और रखना भी चाहिए भाई, एनवायरनमेंट को डिग्रेड, एनवायरनमेंट को कुछ नुकसान ना पहुंचे, ठीक है। अब इसका फोकस एरिया, अब अब इसको आत्मनिर्भर भारत से भी लिंक करना चाहिए। ये इसमें जो है आत्मनिर्भर भारत को बूस्ट मिलेगा क्योंकि इंडस्ट्रीज आएंगी, इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा, तो ये सब है, इसके ये फोकस एरियाज हो गए। अब देख लेते हैं कि हमारे इंडिया में जो है बारह मेजर पोर्ट्स हैं। कौन कौन से हैं? कांडला हो गया गुजरात में, मुंबई हो गया, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, पणजी, मार्मगांव कर्नाटका में, मैंगलोर, कोची, तूतीकोरिन, इंदौर, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पारादीप, हल्दिया। तो ये सब बारह पोर्ट्स हैं हमारे इंडिया में। इनको बढ़ा के बढ़ाने की भी कोशिश की गई है। अभी जो है पोर्ट्स बिल भी लॉन्च हुआ था, पोर्ट्स बिल भी आया हुआ है, अभी एक्ट नहीं बना है पर अभी ये बिल के रूप में ही है। और सागर माला के बारे में हमने जाना है कि पोर्ट लेड डेवलपमेंट होगा। पोर्ट लेड डेवलपमेंट, पोर्ट पे हम ध्यान देंगे, जिसकी वजह से और ट्रिकल डाउन थ्योरी तो सुनी होगी, जिसकी वजह से और चीज़ें भी आएंगी, इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा, ये सब होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा, इन्वेस्टमेंट आएगा, इंडस्ट्रीज एस्टेब्लिश होंगी, ये सब होगा तो अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ेंगी, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, ठीक है। तो और कॉस्ट लाइन का मॉडर्नाइजेशन होगा, mechanisation, computerisation, digital India programme तो है ही, तो उसको उससे भी लिंक कर सकते हैं कि पोर्ट लेड डेवलपमेंट से जो है, पोर्ट लेड डेवलपमेंट के लिए हमें डिजिटल इंडिया प्रोग्राम को भी लिंक करके जो है कंप्यूटराइजेशन करना है पोर्ट का, तो ये सब है। अब इसमें क्या होगा, सागरमाला सिर्फ कोस्ट लाइन तक ही ध्यान नहीं देगा। अब भाई कोस्ट जो भी पोर्ट पे हम एक्सचेंज कर रहे हैं, बिजनेस एक्सचेंज जो भी हो रहा है, ट्रेड एक्सचेंज जो भी हो रहा है, वो कैसे हो रहा है, क्योंकि वो हिंटरलैंड से, मतलब इंटीरियर एरिया से कनेक्टिविटी बनेगी तभी तो होगा, तभी तो सामान वहाँ से ट्रांसपोर्ट एक्सपोर्ट होगा, लॉजिस्टिक्स जिसे बोलते हैं। तो क्या होगा कि ये सिर्फ सागर माला पे, ये सिर्फ मैरीटाइम एरिया पे, कोस्ट लाइन पे फोकस ना करके ये इंटरलिंकेजेस भी डेवलप करेगा, जैसे डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर, उसको हम सागर माला से लिंक करेंगे, डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर बनेगी तो हम सामान का आदान प्रदान अच्छे से कर सकते हैं। तो ये सब है। लास्ट माइल कनेक्टिविटी बनेगी ताकि गांव-गांव तक कनेक्टिविटी पहुंचे, ताकि उनका जो भी प्रोडक्शन प्रोसेस हो रहा है मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट्स की, वो दूर दूर तक देश विदेश में जाए।
मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी बनेगी। अब इनलैंड वाटरवेज पे तो फोकस चल ही रहा है, रेल रोड ये सब मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी बनेगी तभी तो जो है सामान आसानी से आदान प्रदान होगा, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ेंगी, लोगों का माइग्रेशन बढ़ेगा। तो यही सब था इंडिया maritime summit का। तो ये इम्पॉर्टेंट क्यों है? अरे इम्पॉर्टेंट इसलिए ही है कि ब्लू रिवॉल्यूशन ब्लू इकोनॉमी पे फोकस है ना इस टाइम, पूरे इंडिया का ही नहीं पूरे वर्ल्ड का ब्लू इकोनॉमी पे फोकस है। क्योंकि क्या हो रहा है कि लैंड एरिया पे जो भी हम गतिविधियां कर रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर या इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, उससे एनवायरनमेंट काफ़ी डिग्रेड होता है। ब्लू इकोनॉमी फिर भी इको फ्रेंडली मानी जाती है। तो ये सब था लेक्चर। और UPSC में भी क्वेश्चंस पूछ लेते हैं, जैसे एक बार India naval ocean Indian ocean naval symposium का क्वेश्चन आ गया था 2017 में। तो ये सब जितनी भी जो भी फोकस एरियाज होते हैं गवर्नमेंट के, वो ऑटोमेटिकली इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, खासकर UPSC एग्जाम्स के लिए। तो आप ध्यान रखिएगा, इस maritime india summit को आप याद रखिएगा। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। Thanking you.